नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है Life Chronicles पे तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे बाल राम कथा श्रंकला किया अगला भाग अध्याय दो जंगल और जनकपूर अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो चलिये शुरू करते हैं जैश्री राम जंगल और जनकपूर राजमहल से निकलकर महर्शी विश्वामित्र सर्यू नदी की ओर बड़े दोनों राजकुमार साथ थे उन्हें नदी पार करनी थी आश्रम पहुंचने के लिए विश्वामित्र ने आयोध्या के निकट नदी पार नहीं की दूर तक सर्यू के किनारे किनारे चलते रहे दक्षणी टट पर उसी टट पर जिस पर अयोध्या नगरी थी वे चलते रहे नदी के गुमाव के साथ साथ राजमहल पीछे चूट किया उसकी आखरी बस्ती भी निकल गई चलते चलते एक तीखा मोड आया तो स सूरज की चमक धीमी पड़ने लगी, शाम होने को आई, राजकुमारों के चेहरों पर थकान का कोई चिन नहीं था, उत्सहा था, वे दिन भर पैदल चले थे और चलने को तयार थे, महरशी अचानक रुके, उन्होंने आस्मान पर द्रिष्टी डाली, चिडियों के जुंड अपने बसेरे की ओर लोट रहे थे, आस्मान मटमेला लाल हो गया था, चरवाही लोट रहे थे, गायों के पैर से उरती धूल में आदे छिपे हुए, हम आज रात नदी तट पर ही विश्राम करेंगे, महरशी ने पीछे मुड़ते हुए कहा, दोनों राजकुमारों के चे पार नहीं कर सकेगा, उस समय भी नहीं जब तुम नीद में रहो, राम और लक्षमर नदी में मुझ हाथ दोकर लोटे, महरशी के निकट आकर बैठे, विश्वामित्र ने दोनों भाईयों को बला अति बला नाम की विद्याएं सिखाई, रात में वे लोग नहीं सोए, ति चलते चलते वे एक ऐसी जगे पहुँचे, जहां दो नदिया आपस में मिलती थी, उस संगम की दूसरी नदी गंगा थी, महरशी अब भी आगे चल रहे थे, लेकिन एक अंतर आ गया था, राम लक्षमर अब दूरी बना कर नहीं चलते थे, महरशी के ठीक पीछे थे, ताक आगे की यात्रा कठिन थी, जंगलों से होकर, उस से पहले उन्हें नदी पार करनी थी, रात में ऐसा करना महरशी विश्वमित्र को उचित नहीं लगा, तीनों लोग वही रुख गए, संगम पर बने एक आश्रम में, अगली सुबा उन्होंने नाव से गंगा पार की, जानवरों की दाहार, करकश द्वनिया, गाम और लक्षमन को आश्वस्त करते हुए महरशी ने कहा, ये जानवर और वनस्पतियां जंगल की शोभा है, इनसे कोई डर नहीं है, असली खत्रा राक्षसी ताड़का से है, वह यहीं रहती है, तुम्हें वह खत्रा हमेशा के लिए मिटा देना है, ताड़का के दर से कोई उस वन में नहीं आता था, जो भी आता, ताड़का उसे मार डालती, अचानक आक्रमन कर देती, उसका डर इतना था, कि उस सुन्दर वन का नाम ताड़का वन पढ़ गया था, राम ने महरशी की आग्या माल ली, धनुषपर् इतना ताड़का को क्रोधित करने के लिए बहुत था, टंकार सुनते ही क्रोध से बिलबिलाई ताड़का गरश्ती हुई राम की और दोड़ी, दोनों बालकों को देखकर उसका क्रोध और भड़क उठा, जंगल में जैसे तूफान आ गया, विशालकाई पेड काम उठे, पत्ते तूटकर इधर उदर उड़ने लगे, धूल का गना बादल चा गया, उसमें कुछ दिखाई नहीं पड़ता था, फिर ताड़का ने पत्थर बरसाने शुरू कर दिये, राम ने उस पर बान चलाए, लक्षमर ने भी निशाना साधा, ताड़का बानों से घिर गई राम का एक बान उसके रहिदय में लगा, वह गिर पड़ी, फिर नहीं उट पाई, विश्वामित्र बहुत प्रसन्न हुए, उन्होंने राम को गले लगा लिया, उन्होंने दोनों राजकुमारों को सो तरह के नए अस्त्र शेस्त्र दिये, उनका प्रयोग करने की विदी उनका महत्व समझाया, महर्शी का आश्रम वहां से अधिक दूर नहीं था, लेकिन तब तक रात हो चली थी, विश्वामित्र ने वह दूरी अगले दिन तै करने का निर्णे लिया, ताड़का मर चुकी थी, उसका भै नहीं था, तीनों ने रात वहीं बिताई, ताड़का की हवा थी, उसकी सरसराहट का संगीत था, चडियों की चैचाहट थी, शांती थी, तस्वीर बदल गई थी, सिध्ध आश्रम का अंति पड़ाव था, महर्शी का आश्रम, रास्ता छोटा भी था, मनोहारी भी, प्राक्रितिक सौंदर्य का आनंद लेते तीनों लोग की हभिनंदन किया, उनकी प्रसन्नता दुगनी हो गई थी, महर्शी विश्वामित्र के आश्रम लोटने की खुशी, राम लक्षमन के आगमन का सुख, विश्वामित्र यग्जी की तेयारियों में लग गए, अनुष्ठान प्रारंब हुआ, आश्रम की रक्षा की अनुष्ठान अपने अंतिम चरण में था, पूरा होने वाला था, कुछ ही दिनों में, पांच दिन तक सब ठीक ठाक चलता रहा, शांती से निर्विग्न, लगता था कि राजकुमारों की उपस्तिती ने ही राक्षसों को भगा दिया है, राम और लक्षमन ने यह के पूर होने तक ना सोने का निन्ने किया, वे लगतार जाकते रहे, चौकस रहे, कमर में तलवार, पीट पर तुरीड, हाथ में धनुष, प्रतेंचा चड़ी हुई, हर स्थिती के लिए तैयार, अनुष्ठान का अंतिम दिन, अचानक भयानक आवाजों से आस्मान भर गया, ताड़का को, राम ने राक्षसों का हमला होते ही कारवाई की, धनुष उठाया और मारीच को निशाना बनाया, मारीच बान लगते ही मूर्चित हो गया, बान के वेक से बहुत दूर जाकर गिरा, समुद्र के किनारे, वेह मरा नहीं, जब होश आया तो उटकर दक्षिर द भागे, कुछ लक्षमन के बाड़ों का शिकार हुए, अन्य जान बचाकर भाग खड़े हुए, महर्शी विश्वामित्र का अनुष्ठान संपन्न हुआ, राम ने महर्शी को प्रणाम करते हुए पूछा, अब हमारे लिए क्या आग्या है मुनीवत, महर्शी ने राम को गले लगाया, कहा हम लोग यहां से मिथिला जाएंगे, महराज जनक के यहां, विदेय राज के दरबार में, मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों मेरे साथ चलो, उनके आयोजन में हिस्सा लेने, महराज के पास एक अद्भुच शिव धनुष है, तुम भी उसे देखो, राम अपने शिश्यों और राज कुमारों के साथ, वे गौतम रिशी के आश्रम से होते हुए नगर में पहुचे, राजा जनक ने महल से बाहर आकर विश्वामित्र का स्वागत किया, तभी उनकी दृष्टी राज कुमारों पर पड़ी, विदेय राज चकित रह गए, वे अपने साथ लाया हूँ, आपका अदबुद धनुष दिखाने, विदेय राज ने महरशी, उनके शिश्यों और राजकुमारों के ठैरने की विवस्था की, एक सुंदर उद्यान में, अगले दिन सभी आमंतरित लोग, रिशिमुनी और राजकुमार यग्यशाला में उफ पेटी में पहिये लगे हुए थे, आठ पहिये, उसे उठाना लगबग असंबग था, पहियों के सहारे खिसका कर उसे एक से दूसरी जगह ले जाया जाता था, अनुचर मुश्किल से उसे खीचते हुए यग्यशाला में ले आए, धनुष देखते ही विदेय राज एक प विवाह होगा, अनेक राजकुमारों ने प्रयास किया और लज्जित हुए, उठाना तो दूर, वे इसे हिला तक नहीं सके, प्रत्यंचा क्या चड़ाते, विदेय राज का संकेत समझ कर महर्शी विश्वामित्र ने राम से कहा, उठो वत्स, यह धनुष देखो, राम ने सिर्ज जुकाकर गुरु की आग्या सुईकार की, आगे बढ़े, पेटी का धकन खोल दिया, राम ने पहले धनुष देखा, फिर महर्शी को, गुरु का संकेत मिलने पर राम ने वह विशाल धनुष सहज ही उठा लिया, यग्यशाला में उपस्तित सभी लोग हत प्रप्त इसकी प्रत्यंचा चड़ादू मुनिवर, राम ने पूछा, अवश्य यदी ऐसा कर सकते हो, विधेराज चकित थे, राम ने आसानी से धनुष जुकाया, उपर से दबाकर प्रत्यंचा खीची, दबाब से धनुष बीच से तूट गया, उसके दो तुकड़े हो गए, ना था, उने सीता के लिए योग की वर मिल गया था, उनकी प्रतिग्या पूरी होई, जनक राज ने कहा, मुनिवर, आपकी अनुमती हो, तो मैं महराद दशरत के पार संदेश भेजू, बारात लेकर आने का निर्मंतरण, यह सुप संदेश उनने शीग्र भेजना चाहिए महरशी की अनुमती से दूत अयोध्या भेजे गए, सबसे तेज चलने वाले रथों से, इस बीच जनकपूर में धूम मच गई, बारात के स्वागत की तैयारिया होने लगी, नगर की प्रसंदता चरम पर थी, महराद जनक का संदेश मिलते ही अयोध्या में भी खुशी चा गई, आनन फानन में बारात तैयार हुई, आथी, घोडे, रत, सेदा, बारात को मिथला पहुचने में पांच दिन लग गए, जनकपूरी जगमगा रही थी, हर मार्ग पर तोरण द्वार, हर जगे फूलों की चादर, एक-एक कोना सुवासित, हर घर के प्रविश्द्वा पर वंदनवार, एक-एक घर से मंगल गीत, मुख्य मार्ग पर दशकों की आपार भीड, खिड्कियों और छज्जों से जांकती महिलाएं, एक नजर राम को देख ले, राम सीता की जोड़ी दिख जाए, विवास से ठीक पहले विदेराज ने महराद दशरत से कहा, राजन राम ने मेरी प्रतिग्या पूरी कर बड़ी बेटी सीता को अपना लिया, मेरी इच्छा है कि छोटी पुत्री और मिला का विवा लक्षमन से हो जाए, मेरे छोटे भाई कुछ द्वच की भी दो पुत्रिया है, मांडवी और शृत की इरती, कृपिया उन्हें भरत और शत इस्त्रियों ने फूल बरसाए, शंक ध्वनी से उंगलियां गूंज उठी, यह आनन्द उत्सव लगातार कई दिनों तक चलता रहा, जैश्री राम तो दोस्तो हमारा अध्याय दो जंगल और जनकपूर यहां समात्त होता है, इसका तीसरा भाग हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाएए ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखें और बड़ों का आधर करें, धन् जदेन जवगाएब और उसे सक्या हैं, अटके तक नदे पहुंचा का नेक्सान और मिलते हैं और दुप्थिकेशन अपर उसे सब्सक्राइब का शापना हैं, फिर प्रफ़ों के तक वित मत बड़ों कि य। रहा हुंचान भावाएब का इसक्ता का वित का पहुंचा हैं,